Hello friends, welcome to Roli's kitchen and lifestyle. तो आज हम बनाने जा रहे हैं पत्ता गोभी और मटर की एकदम चटाकेदार सब्जी। ऐसे तो ये सर्दियों की सब्जी है, पर कई बार हम बनाते हैं ना तो सब्जी बहुत अच्छी सी बन नहीं पाती है। तो आज एक मैं बढ़िया सी ट्रिक आप लोगों को बता रही हूँ पत्ता गोभी और ये मटर की सब्जी बनाने की, जिससे आपकी सब्जी कभी भी नहीं बिगड़ेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो पहले पत्ता गोभी हमें कट करना है। तो इसके जो मोटे वाले स्टीम होते हैं ना, ये आप हमेशा हटा दिया कीजिए। इन्हीं की वजह से ना पत्ता गोभी में थोड़ा कड़वापन सा आ जाता है, इसलिए जो मुलायम से पत्ते हैं ना सॉफ्ट से, उन्हें सिर्फ काटिएगा और मोटे वाले स्टीम जो होते हैं उन्हें आप पूरी तरह से बाहर निकाल दीजिएगा। लीजिए, हमने पत्ता गोभी कट कर ली है और मटर भी हमने छील कर रख लिए हैं। ये मैं हरे मटर इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो फ्रोजन मटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर सर्दियों में तो अभी मटर मिल ही रहे हैं बहुत ज़्यादा मार्केट में। तो जिस तरह से चाउमीन वगैरह में पत्ता गोभी सौते करके डाला जाता है ना, हम उसी तरह से डालेंगे। देखिएगा उसका फ्लेवर बहुत अच्छा सा होता है। तो उसी ट्रिक से मैं इसे बनाने की कोशिश की है मैंने और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम ले लिए हैं सरसों तेल। सरसों तेल में ज़्यादा अच्छी बनती है। पत्ता गोभी हम उसमें ऐड कर देंगे और साथ में हम ऐड कर देंगे इसमें मटर भी। <clears throat> ये देखिए हमने मटर इसमें ऐड कर दिए और हाई फ्लेम पर अब हमें इसे पाँच मिनट तक सौते करना है और इसमें हम थोड़ा नमक भी ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए। तो नमक डालने के बाद ये पानी छोड़ेगा, तो आपको हाई फ्लेम पर इसे पकाना है। ज़्यादा इसे सौगी सा नहीं होने देना है। चलाते हुए पाँच मिनट तक का आप अच्छे से भून लीजिए तो पत्ता गोभी भी पक जाएगी और मटर भी हमारे पक जाएंगे। लीजिए, हमारी सब्जी सौते हो चुकी है और हम इसे अलग प्लेट पर पहले निकाल लेते हैं। इस ट्रिक से बनाएंगे तो ज़रूर आपकी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से फैलाकर हम रख देते हैं और तब तक हम इसके तड़के का इंतज़ाम कर लेते हैं। तो तड़के के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर दो प्याज, दो टमाटर और लहसुन और अदरक थोड़े से मैंने क्रश करके ले लिए हैं। इन्हें ले लीजिए और चलिए, जिस कढ़ाई में हमने पत्ता गोभी सौते किया था उसी में हमने पहले तेल डाल लिया और लहसुन, अदरक और प्याज हमने एक साथ ही इसमें डाल लेना है। साथ में हम इसमें लाल मिर्च ऐड करेंगे। आप चाहे तो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, पर क्योंकि पत्ता गोभी और मटर दोनों ग्रीन कलर के हैं तो अगर लाल मिर्च आप ऐड करेंगे ना तो आपकी सब्जी की ब्यूटी थोड़ी बढ़ जाएगी और सर्व करने में, देने में थोड़े से अच्छे लगेंगे। देखिए प्याज हमारा एकदम से ब्राउन हो चुका है, बस बढ़िया सा कलर इसमें आ गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हमारे टमाटर जो हमने कट किए थे। इसे भी हमें अच्छे से भूनना है और इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल मैं इसमें नहीं करूँगी। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, अमचूर पाउडर, ये सब हमें कुछ नहीं डालना है। सिर्फ मैं नमक, हल्दी और मिर्च ऐड कर रही हूँ। तो नमक ध्यान से डालिएगा, हमने पहले भी उसमें ऐड किया है। अच्छे से मसाला भुन जाए उसके बाद जो हमने मटर और पत्ता गोभी सौते किया था ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद हमें इसे बढ़िया से चलाते हुए पकाना है।
तो सारा प्रोसेस आप हाई फ्लेम पर ही करिएगा, इससे हमारी सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी सी बनेगी। और अगर आप इसको थोड़ा सा रसे वाला रखना चाहते हैं तो आप इसमें आधा गिलास पानी डालकर भी पका सकते हैं ढककर। और अगर आपको बहुत सूखी सी सब्ज़ी चाहिए तो हाई फ्लेम पर आप इस तरह से पका लीजिए। और देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है और कितनी टेस्टी मसालेदार सब्ज़ी लग रही है। सर्दियों में हरा धनिया भी ढेर सारा आता है, खूब सारा हरा धनिया ऐड कीजिए। दोपहर में कुछ हल्का सा जब आपको खाने का मन करे ना तो टेस्टी खाना बनाने का मन भी न करे जब तो तो ये सब्ज़ी आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। और मुझे उम्मीद है आपको बहुत पसंद आने वाली है ये सब्ज़ी। तो ये सब्ज़ी बनाई बनाइए और खिलाइए। और मेरी जो ट्रिक है उसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हल्का सा कड़वापन होता है ना पत्ता गोभी में, अगर आप इस तरह से पकाएँगे तो बिल्कुल भी नहीं आएगा और बार बार पकाने का आपको मन करेगा। तो इस उम्मीद से कि मेरी ये सब्ज़ी आपको बहुत ज़रूर पसंद आई होगी और आप मेरी ट्रिक को ज़रूर ट्राई करेंगे और मेरे चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और फ्रेंड को शेयर भी करेंगे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।